हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम jagvinder है। चलिए इस video में हम जानते हैं terminal services configuration में आरडीपी टीसीपी की कुछ और प्रॉपर्टीज़ के बारे में। तो मैं यहाँ कनेक्शंस में आरडीपी टीसीपी की राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ को सिलेक्ट करता हूँ और इसको ओपन करने के बाद जो सबसे पहली टैब मेरे सामने आती है वो है जनरल टैब, जहाँ पे आपको सिक्योरिटी का लेवल बता रहा है कि किस लेवल की हम सिक्योरिटी यूज़ कर सकते हैं। हम एसएसएल यूज़ कर सकते हैं ताकि और सिक्योरिटी हमें मिल जाए। आरडीपी सिक्योरिटी लेयर भी कर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन नेगोशिएबल में जो बेस्ट ऑप्शन होगी वो हमारे लिए चूज़ की जाती है। इसी तरीके से एनक्रिप्शन लेवल आप क्लाइंट कंपेटेबल या लो हाई रख सकते हैं और यहाँ से आप allow connections only from the computer running remote desktop with network level authentication को सिलेक्ट कर सकते हैं। और हमने एक video में इसको डीसिलेक्ट किया था और सिक्योरिटी थोड़ी सी लो कर दी थी। अगर आप चाहते हैं कि network लेवल ऑथेंटिकेशन सपोर्टेड हो तो इसको आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसी तरीके से लॉग ऑन सेटिंग्स में use client provided on information, log on information वो जो क्लाइंट आपको प्रोवाइड करे हमें वो यूज़ करनी है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हमेशा एक ही यूज़र नेम और वही डोमेन, और अगर आप पासवर्ड भी सेव करके रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सेव कर सकते हैं, या फिर यहाँ से आप ऑप्शन कर दे सकते हैं कि हमेशा बेशक उसको नाम और डोमेन नेम तो मिल जाए लेकिन उससे हमेशा हर बार पासवर्ड जरूर पूछा जाए, तो आप ये प्रॉपर्टी को भी सेट कर सकते हैं यहाँ से। इसके अलावा सेशंस में अगर हम इसको बोलेंगे, एक्चुअली ये सेटिंग्स हमारी क्लाइंट साइड से भी हो सकती हैं। वो तो पहले ही ऑप्शन जो है वो कि ओवरराइड यूज़र सेटिंग्स, जो यूज़र जब लॉगिन कर रहा होगा तो वो ये सेटिंग्स बना सकता है। तो यहाँ पे लिखा है कि एंड आर डिसकनेक्टेड सेशन, अगर हमारा कनेक्शन बना हुआ है और किसी कारण से वो बीच में टूट जाता है, डिसकनेक्ट हो जाता है, तो ये ऑप्शन आपको बताती है कि उसको एंड कर दिया जाए या फिर दोबारा से उसको जुड़ने का मौका दिया जाए। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप ऑप्शन देखेंगे कि अगर डिसकनेक्ट हो गया किसी कारण से, हमारा कनेक्शन ब्रेक हो गया या हमारा सिस्टम बंद हो गया, कुछ भी कारण से, तो अगर हमारा कनेक्शन डिसकनेक्ट हो गया है तो उस सेशन को एंड कर दिया जाए। तो यहाँ पे नेवर है, अगर आप कुछ ऑप्शन सिलेक्ट कर देंगे तो उतनी देर बाद ये कनेक्शन जो है वो बंद हो जाएगा। तो बड़े ध्यान से डिसकनेक्टेड सेशन और एंड सेशन में फ़र्क है। डिसकनेक्टेड की अगर आपका कनेक्शन टूट गया है तो वो दोबारा से बन सकता है, वो डिसकनेक्टेड कनेक्शन है। और अगर सेशन एंड हो गया है तो फिर नए सिरे से ही सेशन बनेगा। डिसकनेक्टेड सेशन में आपको वही वहीं से ही आपका काम स्टार्ट होगा जहाँ पे आपका काम चल रहा है या सेशन ब्रेक हुआ था, कनेक्शन ब्रेक हुआ था। लेकिन अगर सेशन एंड हो जाएगा तो बिल्कुल एक तरह से नया सिस्टम जैसे कि लॉगिन करता है उस तरीके से आपको एनवायरनमेंट देखने को मिलेगा। उसके बाद एक्टिव सेशन लिमिट, अगर आप काम कर रहे हैं और काम करते करते अगर आप चाहते हैं कि आपके जो यूज़र्स हैं वो एक घंटे बाद किसी कारण से डिस्कनेक्ट हो ही हो, तो आप यहाँ पे लिमिट दे सकते हैं। तो एक घंटे बाद सभी यूज़र जो एक्टिव सेशन है, चाहे वो काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो उनका एक बार सेशन ज़रूर रुकेगा, मतलब ख़त्म होएगा, उसकी सेशन बंद हो जाएगा। और नेक्स्ट ऑप्शन है वो है आइडियल सेशन लिमिट, जो आपको बताती है कि अगर आप कुछ इतने मिनट के लिए खाली बैठेंगे, एक मिनट या पाँच मिनट, तो आपका सेशन जो है वो भी आपका सेशन बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे आप ओवरराइड कर सकते हैं यूज़र सेटिंग्स को, क्योंकि ये सभी सेटिंग्स यूज़र साइड से भी की जा सकती हैं। और आप देखिए जैसे बता रहा है when session limit is reached connection is broken, तो जैसे ही सेशन की लिमिट पूरी हो जाए तो आप डिस्कनेक्ट कर दें सेशन को या एंड कर दें। तो जैसी सेटिंग्स आप सेट करना चाहते हैं तो हम एक ये सेशन लगा के देखते हैं कि हम ये हमारा सेशन एक मिनट के बाद खाली रहने के बाद हटता है कि नहीं हटता। तो इसको अप्लाई करते हैं, ओके करते हैं और क्लाइंट साइड पे जाके जरा चेक करते हैं। तो मैं अपने क्लाइंट पे आ गया और यहाँ पे एक सेशन बनाने की कोशिश करता हूँ और जो भी इसका पासवर्ड है वो पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। कनेक्शन बन रहा है और कनेक्शन बनने के बाद हम इसको खाली छोड़ देंगे एक मिनट के लिए और मैं उतनी देर के लिए video को पॉज कर दूंगा और पॉज करने के बाद एक मिनट के बाद जब हमारा कुछ हमें मैसेज आएगा तब उस समय मैं आपको video को ऑन करूंगा। तो देखिए यहाँ पे आपको एक मैसेज आ रहा है कि idle timer expired, session has been idle over the session has been idle over its time limit, it will be disconnected in two minutes, please press any key now to continue session. तो अगर आप इसको ओके कर देंगे तो आपका सेशन कंटिन्यू रहेगा, अदरवाइज आपका कनेक्शन ब्रेक हो जाएगा। तो हमने जरा टेस्ट किया कि हमारा जो ये आइडल टाइमर है वो कैसे वर्क करता है। तो मैं आगे के लिए, आगे की configuration के लिए दोबारा server पे चलता हूँ। तो देखिए मैं server पे आ गया और दोबारा से RDP TCP properties को राइट क्लिक किया और हमने यहाँ से सेशन से इसको देखिए आइडल सेशन लिमिट वन मिनट रख दी थी, यानी कि एक मिनट में अगर मैं कोई काम नहीं करता हूँ तो मेरा सेशन ऑटोमेटिकली बंद हो जाए। और उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है एनवायरनमेंट टैब। यहाँ पे हम वही प्रोग्राम दे सकते हैं जैसे हमने एक बार नोटपैड अपने यूजर्स को दिया था कि हम एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट, एक एप्लीकेशन हमने डेवलप करवाई हुई है और वही एप्लीकेशन हम यूजर्स को रन करवाना चाहते हैं, तो उसको यहाँ से हम रन करवा सकते हैं। यहाँ पे उसका पाथ दे देंगे तो हमेशा यूजर्स को हमारे वही एप्लीकेशन मिलेगी जो यहाँ पे हम सेट कर देंगे। इसके अलावा एक टैब होती है हमारे यहाँ पे सिक्योरिटी की। तो सिक्योरिटी टैब में देखिए किस किस को परमिशन है, कौन इसको एक्सेस कर सकता है। जो हमारे यूजर्स रिमोटली इस network को एक्सेस करेंगे वो रिमोट डेस्कटॉप यूजर्स ग्रुप के मेंबर्स होने चाहिए, प्लस एडमिनिस्ट्रेटर ग्रुप हमारा ऑटोमेटिकली इसका पार्ट होता है कि जो इसको एक्सेस कर पाता है। तो जो भी आप नए मेंबर्स या नए ग्रुप ऐड करवाते हैं वो रिमोट डेस्कटॉप यूजर्स में करवाते हैं। तो आपको याद होगा कि हमने यूजर ऐड करवाए थे, जो हमारा ग्रुप था वो था मैनेजर्स ग्रुप। तो हम जरा मैनेजर्स ग्रुप को जाते हैं और चेक करते हैं और इसका हम देखते हैं मेंबर ऑफ। तो देखिए यहाँ पे जब हमने उसको अलाउ किया था कि हमारे मैनेजर्स ग्रुप के मेंबर रिमोटली हमारे terminal services के थ्रू इस network को एक्सेस कर पाएंगे, तो बैकग्राउंड में उसको इस रिमोट डेस्कटॉप यूजर्स ग्रुप का मेंबर बना दिया था हमारे सिस्टम ने। इसके साथ ही एक और है हमारा टैब जो कि network अडेप्टर है। तो ये अभी कह रहा है कि all network adapters configured with this protocol. तो ये एक्चुअली में पूछ रहा है कि कौन से network अडेप्टर्स आपके इस terminal server को सपोर्ट करेंगे या फिर रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेंगे terminal services की। तो आप अगर चाहते हैं कि कोई पर्टिकुलर हमारा इंटरफेस ही इसको एक्सेप्ट करे terminal services रिक्वेस्ट को, तो आप उसको यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे आप कनेक्शन लिमिट भी बना सकते हैं कि इतने मैक्सिमम कनेक्शंस ये बन सकते हैं, उससे ज़्यादा वो कनेक्शन नहीं बन पाएंगे। तो अभी हमने इसको अनलिमिटेड पे ही रहने दिया है। क्लाइंट सेटिंग्स में ये देखिए क्लाइंट को हमारी जो ये server की इन्वायरमेंट है, जो जैसे वो लॉगिन कर रहे हैं तो उनको कैसी इन्वायरमेंट मिलेगी। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो यूजर्स हैं वो अपनी लोकल ड्राइव्स को, मतलब सिस्टम की लोकल ड्राइव्स को अपने साथ लेके हमारे server के साथ कनेक्ट हों ताकि वो कॉपी पेस्ट जैसे ऑपरेशंस कर सकें, तो इसको सिलेक्ट कर सकते हैं ड्राइव्स को। Windows प्रिंटर्स को, एलपीटी पोर्ट्स को, कॉम पोर्ट्स को, अगर आपकी कॉम कोई डिवाइस लगी हुई है, कोई कैमरा लगा है या कोई ऐसी डिवाइस लगी है जिसको आप यूज़ करना चाहते हैं, क्लिप बोर्ड, ताकि कॉपी पेस्ट ऑपरेशंस आपके हो सके, ऑडियो आपकी जा ही रही है, तो यहाँ से आप इस एनवायरनमेंट को भी सेट कर सकते हैं। प्लस आप कलर डेप्थ भी ले सकते हैं जो कि 16 बिट्स पर पिक्सल बाय डिफॉल्ट सेट है, तो आप इसको और बढ़ा घटा सकते हैं यहाँ से। और एक और हमारे यहाँ पे टैब है रिमोट कंट्रोल। तो ये रिमोट कंट्रोल टैब मैं अभी के लिए ऐसे ही छोड़ता हूँ, इसको मैं प्रैक्टिकल परफॉर्म करके दिखाऊंगा नेक्स्ट video में कि रिमोट कंट्रोल से हम क्या कर सकते हैं। हम रिमोटली कंट्रोल कर सकते हैं हमारे यूजर्स के सेशंस को और उनको हम गाइड कर सकते हैं कि वो क्या एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे हैं और उसको हम, उनके, हम उसको वॉच कर सकते हैं कि वो क्या काम कर रहे हैं। प्लस हम ये भी उनको एक्शन भी उन, उसके ऊपर परफॉर्म कर सकते हैं कि वो कोई एक्शन जो कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, और उनको हेल्प कर सकते हैं उसमें। तो इसको मैं अभी रहने देता हूं और बाकी सारी सेटिंग्स आपको बता दी हैं। तो इस video में इतना ही। Thanks for listening.